दोस्तों Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं हिंदी में एक नए चैप्टर को लेकर हाजिर हूं, जिसमें आज हम चर्चा करेंगे दोस्तों मुहावरे से संबंधित अच्छे अच्छे सवालों के बारे में, जो कि आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, आज हमारा बत्तीसवां लेक्चर है, यानी इसके पहले इकतीस लेक्चर लगातार आपको दिया जा चुका है। हिंदी में बेसिक से लेकर दोस्तों हाई लेवल तक की चीजें हम कवर कर रहे हैं और एक एक टॉपिक पर रोज हम बदल बदल के क्लास लेते हैं। यानी आज जो हमारा टॉपिक है, कल हम नए टॉपिक पर चर्चा करेंगे। जैसे आज हम मुहावरे की बात कर रहे हैं, कल हम लोकोक्ति की बात करेंगे। इसके पहले की अगर हम बात करें तो इसके पहले दोस्तों आपने पढ़ा होगा अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, उसके ठीक पहले विलोम शब्द की क्लास लिए थे। ऐसे ही दोस्तों डेली चैप्टर चेंज करके दोस्तों हम लोग बातचीत करते हैं, ताकि आपको यह पता चल पाए कि हिंदी के अलग अलग चैप्टर में आपका कॉन्सेप्ट कितना क्लियर है। एक बात और कहना चाहूंगा, कभी कभी आपको लगता है कि सवाल बहुत आसान होते हैं, एक्चुअली में आपने इतने बार पढ़ लिया है कि आपको आसान फील हो रहा है, वरना ऐसे ही सवाल आपसे आपकी परीक्षा में भी पूछे जाते हैं। एक चीज याद रखेगा, अगर आप मुझे अपना बड़ा भाई मानते हैं, छोटा भाई मानते हैं, गुरु मानते हैं, मित्र मानते हैं, भाई जो कुछ भी मानिए, लेकिन मेरी बात आप याद रखिए और ये जरूर फॉलो करिएगा, ठीक है। जब भी मेरी क्लास को आप देखते हैं ना, तो हमेशा अपने कॉपी पर दोस्तों मैं आपको सिखाता हूं कि एक खेल करिए, हमारे साथ एक गेम खेलिए दोस्तों। एक तरफ अपना नाम लिखिए, एक तरफ Study91 या नितिन सर का नाम लिखिए, और आप ये देखिए कि अगले तीस सवालों में आपकी परफॉर्मेंस क्या है। जहां आपने सही जवाब दिया वहां अपना सही उत्तर लिखिए, और जहां आपने गलत जवाब दिया वहां पर नितिन सर का उत्तर सही लिखिए और अपना उत्तर गलत करके आप कैलकुलेट करिए कि इन तीस सवालों में आपकी तैयारी कितनी बेहतर हो पाई है, ठीक है। अगर आप ये करते हैं तो निश्चित रूप से आपको मजा आएगा। प्लीज बात मानिए, हो सकता है बहुत लग, आप लोगों को लगे कि यार ये बहुत वाहियात टाइप का काम है, यार क्यों करना, हमको आ रहा है, क्यों पेज खराब करना, लेकिन आपको बाद में समझ आएगा कि मैं ऐसा क्यों कर रहा था। दोस्तों आज हिंदी की सीरीज चल रही है, इसी तरह से जीएस की सीरीज भी स्टार्ट हो चुकी है रात को नौ बजे, उसे देखना मत भूलिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जानते हैं कि नितिन सर शायद केवल हिंदी ही पढ़ा सकते हैं। तो आइए आप मुझसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, साइंस पढ़ के देखिए, फिर आपको लगेगा कि यार गजब की चीज है। कुल मिला जुला के आपको समझ में आया कि नहीं आया, खाली इतना बताना, ठीक है। आज आप आगे बढ़ते हैं दोस्तों। जिस तरह से हिंदी इंडिविजुअल का बैच चल रहा है, उसी तरह से हम अलग अलग विषय के फाउंडेशन बैच तैयार कर रहे हैं, ताकि जो बच्चे गांव से शहर में आते हैं उन्हें यह समझ नहीं आता कि हम शुरुआत कहां से करें, किस टीचर से पढ़ें, कौन सा विषय पढ़ें, क्या हमको सही डायरेक्शन मिल रहा है, क्या हम सही तैयारी कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो अब इन चीजों से मुक्त हो जाइए। Study91 के प्लेटफॉर्म से फाउंडेशन बैच लॉन्च हो रहे हैं। यह हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके आप संपर्क कर सकते हैं। किताबें भी दोस्तों आ चुकी हैं, तो किताब भी परचेज कर सकते हैं। सीधे आते हैं मुद्दे पर, अपने काम की बात करते हैं और देखते हैं कौन कौन सा सवाल आज हमें देखने को मिलता है। पहला सवाल लिखा है दोस्तों, अंडे सेना। अंडे सेना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? मुझे लगता है ज्यादातर बच्चे जानते होंगे। देखिए मुहावरा हमेशा क्या होता है, एक व्यंग होता है, ठीक है। तो मुहावरे का डायरेक्ट कोई आंसर नहीं होता है। अगर आप समझेंगे अंडे सेना यानी मुर्गी चूजों के ऊपर बैठ करके, अंडों के ऊपर बैठ करके अंडे सेती है, उसके बाद उसमें से चूजे निकलते हैं, तो ऐसा कोई डायरेक्ट इसका उत्तर नहीं होता, प्रत्यक्ष रूप से इसका कोई उत्तर नहीं होता दोस्तों। यह एक व्यंग टाइप का होता है मुहावरा, ठीक है। तो उसी आधार पर आप इसको ढूंढेंगे। तो पहला वाला तो कतई इसका उत्तर नहीं हो सकता। दूसरा लिख रहा अंडे सेने का मतलब स्वावलंबी होना होता है, स्वार्थ सिद्ध करना होता है, या फिर घर में बेकार बैठना। तो याद रखें दोस्तों, घर में बेकार बैठने को क्या कहते हैं लोग, कहते हैं ना घर में बैठ के अंडा सेंगे क्या, या घर में बैठ के आलू छीलेंगे क्या, आलू छीना, अंडे सेना, ये सब जो है मुहावरे का प्रयोग किया जाता है घर में बेकार बैठने को लेकर के, ठीक है। तो अगर आपने यहां पर स्वावलंबी होना या स्वार्थ सिद्ध करना ये सारे उत्तर टिक किए हैं तो आपका उत्तर बिल्कुल गलत है। ये बहुत आसान सा चैप्टर है, बहुत ज्यादा आसान चैप्टर है दोस्तों, आपको केवल ध्यान देना है और चीजों को समझना है। चलो आ जाओ आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। अगला लिख रहा है जूतम पैचार। जी हां दोस्तों, जूतम पैचार, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? लिख रहा है लड़ाई झगड़ा होना, लूट मचना या छीना झपटी करना या किसी वस्तु की बहुतायत। जूतम पैचार मतलब होता है दोस्तों लड़ाई झगड़ा, ठीक है। जूतम पैचार, मैं कहीं गया और वहां पर जूतम पैचार हो गया, लड़ाई झगड़ा चलने लगा। कैसे? दो बारातियों के बीच में डीजे पर जब डांस होता है ना, तो वहां हमेशा आप देखते होंगे जूतम पैचार हो जाता है, लड़ाई झगड़ा हो जाता है। तो याद रखेगा, जिनको नहीं आता और लूट मचाना लिखते हैं, ठीक है। जूतम पैचार का मतलब वो समझते हैं कि लूट मचाना होगा, लूट मचाना उत्तर नहीं होगा, छीना झपटी भी नहीं होगा, किसी वस्तु की बहुतायत भी नहीं होगा। यहां जो सही जवाब है दोस्तों वो है लड़ाई झगड़ा होना। जी हां दोस्तों, जूतम पैचार का मतलब क्या है? लड़ाई झगड़ा होना, यानी ऑप्शन नंबर एक दोस्तों आपका सही उत्तर है। लिख रहा पौ बारह होना। पौ बारह होना दोस्तों मुहावरे का अर्थ क्या है? अपने आप में बहुत डिफिकल्ट सवाल है, बहुत डिफिकल्ट सवाल है। सवाल जब जब परीक्षा में आता बहुत सारे बच्चे इसका गलत जवाब देते हैं। पौ बारह होना बिल्कुल सही लिखा है। अब आप बताइए, लिख रहा बसंत ऋतु के आगमन को कहा जाता है, भाग जाने को कहा जाता है, अत्यधिक लाभ लेने को कहा जाता है, या फिर वर्ष भर काम करने को कहा जाता है। पौ बारह होना, पौ बारह होने का मतलब होता है दोस्तों जब आप जरूरत से ज्यादा लाभ लेते हैं, जब बनिया क्या करता है, तराजू मारना शुरू कर देता है, जरूरत से ज्यादा लाभ लेना शुरू कर देता है, ठीक है, चतुराई के साथ, जी हां, तब उसे कहा जाता है पौ बारह होना। याद रखिए पौ बारह का मतलब क्या होता है? अत्यधिक लाभ लेना, यानी उत्तर नंबर तीन दोस्तों इस सवाल का क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा, याद रखेगा, ठीक है। लिख रहा दोस्तों घुटने टेकना, ठीक है, घुटने टेकना। अशोक जब किसी राज्य पर हमला करता था तो बड़े बड़े राजाधिराज अपने घुटने टेक देते थे, यानी अपनी पराजय स्वीकार कर लेते थे, अपनी हार मान जाते थे। तो यहां पर घुटने टेकने का अर्थ क्या हो जाएगा दोस्तों? घुटने में दर्द तो कभी नहीं हो सकता, दुखी होना नहीं दोस्तों, क्या हो जाएगा? हार मान लेना, ठीक है। घुटने टेकना का मतलब क्या होता है दोस्तों? हार मान लेना, विजय प्राप्त करना नहीं, विजय प्राप्त करना तो उल्टा हो जाएगा। तो यहां पर सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, कर कलेजे पर सांप लोटना। जी हां दोस्तों, कलेजे पर सांप लोटने का मतलब क्या होता है? दुखी होना या ईर्ष्या से जल उठना, दुश्मनी निकालना या दीनता प्रकट करना। जो पड़ोसी होते हैं, घर के पड़ोसी, अक्सर वो आपकी, जब आप आगे बढ़ते हैं जीवन में, आप आगे जाएंगे, जब आपको नौकरी मिल जाएगा, पैसा कमाने लगेंगे, तो आपसे ईर्ष्या करने लगते हैं। उनके कलेजे पर मालूम होता है सांप रेंगता है, ठीक है, या सांप लोटता है। कलेजे पर सांप लोटने का मतलब क्या है? बहुत ज्यादा जलन रखना किसी से, बहुत ज्यादा ईर्ष्या रखना किसी से। हालांकि ईर्ष्या बहुत गलत चीज होती है। आप मुझे देख लीजिए, मैं हमेशा चाहता हूं मेरे बच्चे आगे बढ़े, मैं हमेशा चाहता हूं कि सब लोग आगे बढ़ें, मैं हमेशा चाहता हूं जितने लोग कोचिंग पढ़ाते हैं, ट्यूशन पढ़ाते हैं, सब आगे जाएं यार। हमें कोई कभी किसी से कोई दिक्कत नहीं, काहे का दिक्कत? हाँ, सब लोग शिक्षा बढ़ाने का काम करना, बुरा क्या है, सब अच्छा है।
सब अच्छा है, कोई कटाक्ष नहीं किसी पर, ठीक है। हाँ, जो गलत डायरेक्शन में जाते हैं उनसे थोड़ा सा कटाक्ष रहता है, जो शिक्षा को धूमिल करते हैं दोस्तों उनसे कटाक्ष रहता है। कुछ आजकल महिलाएं आ गई हैं जिनको पढ़ाने का कम और उनके मतलब तरीके मुझे बहुत गंदे लगते हैं। दिक्कत इस बात की कि अगर वो शायद एक्ट्रेस होती तो अच्छी लगती, ठीक है, एक्ट्रेस होती तो अच्छी लगती, किसी सीरियल में रोल करती, कोई प्रैंक वीडियो बनाती, कोई दिक्कत नहीं होता। लेकिन जब वो शिक्षा से जुड़ जाती है ना, तो याद रखिए हमारा शिक्षा क्षेत्र गंदा हो जाएगा। बस दिक्कत इस बात से है, दिक्कत इस बात से है। आप देखिए उनके कवर पेज पे क्या क्या लिखा रहता है, ऐसे वाहियात शब्द लिखे होते हैं जिनकी कोई जरूरत नहीं है। शिक्षा जगत में जब इस तरह की चीजें आ जाए तो कुछ कह नहीं सकते, उनसे दिक्कत है, बाकी और किसी से कोई आपत्ति नहीं है। तो याद रखिएगा कलेजे पर सांप लौटना मतलब जो व्यक्ति बहुत ईर्ष्या रखता है किसी से, ठीक है, ईर्ष्या से जल उठता है किसी कारणवश, तो याद रखिएगा कलेजे पर सांप लौटना। जब कभी आपका सिलेक्शन हो जाएगा ना तो बहुतों के कलेजे पर सांप लौटेगा, ठीक है, लेकिन आप तैयारी भी कर लीजिए कलेजे पर सांप लौटाने की। ऑप्शन नंबर दो दोस्तों इस सवाल का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए लिख रहा अकल पर पत्थर पड़ना। अकल पर पत्थर पड़ना दोस्तों इस मुहावरे का अर्थ क्या है, लिख रहा है मूर्ख बन जाना या अपमानजनक बात कहना या बुद्धि भ्रष्ट होना या बेफिक्र होना। किसे कहा जाता है दोस्तों अकल पर पत्थर पड़ जाना? दोस्तों कभी क्या होता मान लीजिए ऐसे मुहावरे आ गए आपकी परीक्षा में और आपने आता हुआ सवाल गलत कर दिया, अब घर आके आप पछताओगे और कहोगे यार मेरे अकल पर पत्थर पड़ गए थे। क्या अकल पर पत्थर मतलब उस समय परीक्षा हाल में आपका बुद्धि भ्रष्ट हो गया था कि आपने आता हुआ सवाल गलत कर दिया। और ऐसा हमेशा होता है, ऐसा हमेशा होता है। क्यों होता है भी बता दूं, प्रेशर की वजह से होता है। जब आप एग्जाम हॉल में जाते हो ना, शायद आप एग्जाम हॉल के बाहर आते हो उससे ज्यादा अच्छा पेपर कर पाते हैं, सही बता रहा हूं। वही पेपर लाके आप घर हल करोगे, आप दो चार नंबर ज्यादा पा जाओगे। वही पेपर आप जब एग्जाम हॉल में हल करते हो तो वहां पर दो चार क्वेश्चन आपसे ऐसे ही गलत हो जाते हैं, आते हुए सवाल गलत हो जाते हैं। वजह वजह है प्रेशर, चारों तरफ से प्रेशर होता है, दिमाग पर दबाव पड़ता है, क्योंकि परीक्षा लगातार तो होने रही, साल दो साल तीन साल में एक बार परीक्षा देने का मौका मिल रहा है, इसी वजह से आपके ऊपर प्रेशर पड़ा होता है। तो याद रखेगा फिलहाल यहां पर जो दिया है कि अक्ल पर पत्थर पड़ना, इसको कहा जाता है दोस्तों बुद्धि भ्रष्ट होना। क्या कहा जाता है? बुद्धि भ्रष्ट होना। तो यहां पर आपका जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। देखिए यहां पर कुछ एक्सप्लेन करने लायक मुझे दिख नहीं रहा, ठीक है, एक्सप्लेन करने लायक दिख नहीं रहा है, इस वजह से मैं कुछ एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं। मैं आपको वाक्य के संदर्भ में दोस्तों बताते चल रहा हूं, एक एक वाक्य बना करके आपको समझाते चल रहा हूं। वही चीज मैं यहां लिखूं तो कोई मतलब नहीं है, मैं आपको बताते चल रहा हूं, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। लिख रहा है शैतान की आंत। शैतान की आंत इस मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या है दोस्तों, ये बताइए। शैतान की आंत, ध्यान से सोच समझ के बताइएगा, शैतान की आंत, ठीक है। लिखा है दोस्तों अत्यधिक धूर्त व्यक्ति को कहा जाता है, या बहुत लंबी वस्तु को कहा जाता है, या अत्यंत नगण्य यानी बहुत छोटी वस्तु को कहा जाता है, या अत्यंत लाभदायक वस्तु को कहा जाता है। अब शैतान की आंत दोस्तों किसे कह सकते हैं, ध्यान देके बताइएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को लग रहा है ऑप्शन नंबर फोर कर दें कि जो बहुत लाभदायक चीज है वो शैतान की आंत है। गलत है दोस्तों, अत्यंत नगण्य भी वस्तु नहीं होगा, यहां पर होगा बहुत लंबी वस्तु। याद रखेगा शैतान की आंत किसे कहते हैं, बहुत लंबी वस्तु को दोस्तों शैतान की आंत कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल दोस्तों, इसको याद रखेगा, परीक्षा में बहुत बार परीक्षा में आया है और बहुत सारे बच्चे इसको गलत भी किए हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर दो याद रखेगा, इस सवाल का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। आगे लिख रहा इलायची बांटना। इलायची बांटना मुहावरे का दोस्तों अर्थ क्या होता है? लिख रहा धोखा देना, दावत देना, प्रभावित करना या अपर्याप्त वस्तु होना। इलायची अपने आप में बहुत बड़ी चीज होती है और इलायची बांटने का तात्पर्य क्या होता है? किसी को दावत देना, यानी किसी को क्या करना, बुलाना, खाने पर बुलाना, दावत पर बुलाना, उसे कहा जाता है दोस्तों इलायची बांटना, ठीक है। जब जब आपके घर में खुशियां होती हैं, जब कभी आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आप भी इलायची बांटेंगे। बांटेंगे कि नहीं? बांटेंगे जरूर, लेकिन मुझे नहीं बुलाएंगे, ठीक है। ऐसा कोई बच्चा आज तक मुझे ऐसा कोई बच्चा ही नहीं मिला जिसने कहा सर मेरा सिलेक्शन हो गया, सर मैं आपसे मिलने आ जाऊं, यार आप मुझसे मिलने आ जाओ, ठीक है। बहुत कम लोग होते हैं सर आइए हम दावत देते हैं, नहीं दावत वो से दूर, पैसा खर्चा हो जाएगा, कृपण है, कंजूस व्यक्ति, नहीं कंजूस नहीं हो, ठीक है, कोई बात नहीं, आप बुलाते तो भी शायद आ, मैं आ पाता ना आ पाता, आ, समर्थ होता असमर्थ होता, दूर नजदीक बहुत सारी चीजें हैं, बट हाँ आप तो मुझसे मिलने आ ही सकते हो, ठीक है, कभी भी एनी टाइम। तो याद रखिएगा दावत देना, इलायची बांटने का मतलब क्या होता है दोस्तों? दावत देना होता है, याद रखेंगे, ठीक है। अगला लिख रहा है बछिया का ताऊ। बछिया का ताऊ का अर्थ क्या है दोस्तों? लिख रहा है कामचोर व्यक्ति, साहसी व्यक्ति, अत्यधिक मूर्ख व्यक्ति या अत्यधिक रौबदार व्यक्ति। रौबदार मतलब क्या होता है दोस्तों? बहुत क्रोधी स्वभाव का जो व्यक्ति होता है, जो क्रोधी स्वभाव का होता है वो बहुत रौब वाला होता है। तो लिख रहा है दोस्तों क्या करते बछिया का ताऊ के लिए दोस्तों क्या कर सकते हैं? अत्यधिक मूर्ख व्यक्ति कर सकते हैं या फिर साहसी व्यक्ति करें या कामचोर व्यक्ति करें। तो बछिया का ताऊ सोच समझ के बताइए क्या होगा बछिया का ताऊ? बछिया का ताऊ कहा जाता है अत्यधिक मूर्ख व्यक्ति को, चालाक को नहीं कहा जाता। किसे कहा जाता है? मूर्ख को कहा जाता है। तो जो अत्यधिक मूर्ख व्यक्ति होता है उसे कहा जाता है बछिया का ताऊ है। क्या कहा जाता है दोस्तों? बछिया का ताऊ। ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों इसे सही करिएगा आप, ठीक है। अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। ये अंधेर नगरी जो शब्द है दोस्तों, इसका मुहावरे में दोस्तों अर्थ क्या होता है? लिख रहा राज्य विहीन स्थान, ठीक है, और लिख रहा अन्याय की जगह या जहां अंधेरा हो या सुनसान जगह। ये तो परेशान करने के लिए दे रहा है, एक्चुअली में अंधेर नगरी कहा जाता है जो अन्याय की जगह हो। अंधेर नगरी चौपट राजा, ठीक है, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। अच्छा ये ये लाइन, ये प्रसंग किससे संबंधित है दोस्तों? तो याद रखेगा किससे संबंधित है, किससे बताइए? हरिश्चंद्र जी से। जी हाँ, हरिश्चंद्र जी से संबंधित है, उन्हीं के द्वारा अंधेर नगरी नाटक लिखा गया था। नाटक है, क्या है? नाटक है, ये अन्याय की जगह इसका अर्थ होता है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा मुंह की खाना। मुंह की खाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों? मुंह की खाना मतलब हार जाना, मुंह की खाना मतलब गिर पड़ना, मुंह की खाना मतलब भोजन खा लेना, मुंह की खाना मतलब भाग जाना। जल्दी से बताइए दोस्तों, मुंह की खाना मतलब क्या होता है? जैसे मान लीजिए आपकी किसी के साथ लड़ाई हुई, पंजा लड़ा रहे हो, ठीक है, अब क्या हो गए, आप हार गए, उसी को कहा जाता है मुंह की खाना, यानी पराजय हो जाना आपका, ठीक है। जब आप हार जाते हैं उसी को क्या कहा जाता है? मुंह की खाना। क्या कहा जाता है दोस्तों? मुंह की खाना। गिर पड़ने को नहीं कहा जाता है, भोजन को भी नहीं कहा जाता, भागने को भी नहीं कहा जाता है। देखिए जब आप नहीं पढ़े होंगे ना तो बहुत सारे बच्चे ऑप्शन नंबर दो भी टिक कर सकते हैं कि सर गिर पड़ना कहा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं, उनको लगेगा कि लगता दौड़ते दौड़ते भाग रहा था, मुंह की खा गया, गिर गया।
उसे नहीं कहा जाता है। मुंह की खाना का अर्थ क्या होता है दोस्तों? हार जाना। मुंह की खाना का अर्थ क्या होता है? हार जाना, याद रखेंगे। लिख रहा डपोर संघ का अर्थ क्या होता है, ठीक है, डपोर संघ लिख रहा बहुत बड़ी गिनती, कोई डपोर संघ, अरे महापद्म शंख, शंख नाम की गिनती भी होती है ना, जब आप इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ पढ़ते हैं तो उसमें आगे जाएंगे शंख दस शंख पढ़ेंगे, ठीक है, तो याद रखेगा उसी लिए लिख रहा बहुत बड़ी गिनती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। भारतीय संघ को कहा जाता है क्या? ऐसा भी कुछ नहीं है। विशेष तरह के संघ को कहा जाता है, ये भी नहीं है। जो बिना सिर पैर की बात करता है, जो बेफिजूल की बात करता है, ठीक है, बेफिजूल नहीं, जो फिजूल बात करता है, बेफिजूल तो उल्टा शब्द हो जाएगा, ठीक है, फिजूल बात जो करता है, ठीक है, वो डपोर संघ कहलाता है, यानी जो जरूरत से ज्यादा फेंक कर बातें करता है, बिना सिर पैर की बातें करता है, उसे क्या कहा जाता है दोस्तों? डपोर संघ कहते हैं। याद रखेगा क्वेश्चन नंबर 12 का उत्तर नंबर 4 सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, लिख रहा पानी पीकर जात पूछना। ये बहुत अच्छा सवाल दोस्तों, पानी पीकर जात पूछना यानी आपका जो काम था आपने कर लिया, उसके बाद आप पूछताछ कर रहे हो, यानी अर्थ क्या हो सकता है? अनोखा काम करना नहीं, विपरीत काम करना नहीं, काम निकलने के बाद सोचना, काम निकलने के बाद सोचना, आराम से विचार करना नहीं। आपका काम किसी से था, आपने काम निकाल लिया, उसके बाद आप विचार कर रहे हो, उसी को कहा जाता है पानी पीकर जात पूछना। अरे जात पूछना था पहले ही जात पूछ लिए होते, तब पानी पिए होते। तो पानी पीकर जात पूछना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है कि आपने अपना काम निकाल लिया, उसके बाद आप सोच रहे हो, उसके बाद बातचीत कर रहे हो, यह इसका अर्थ निकलता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर 3 इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए, लिख रहा अकल का दुश्मन। अकल का दुश्मन मुहावरे का अर्थ क्या है? लिख रहा अकल का दुश्मन क्या होता है? मित्र होता, हो ही नहीं सकता, ठीक है, महापंडित नहीं हो सकता है या शत्रु नहीं हो सकता। अकल का दुश्मन कहा जाता है महामूर्ख को। जो महामूर्ख होता है दोस्तों, महामूर्ख जो होता है उसे कहा जाता है यार अकल का दुश्मन, ठीक है, यानी वो अपने ही अकल का दुश्मन है। यानी इसके लिए एक शब्द मुहावरा जो रखा गया दोस्तों वो अकल का दुश्मन है और ये महामूर्ख को कहा जाता है, इसे याद रखिएगा, ठीक है। कूप मंडूक होना, देखिए कूप माने क्या होता है दोस्तों? कूप माने कुआं होता है। कूप का तात्पर्य यहां क्या है दोस्तों? कूप का तात्पर्य कुआं होता है और मंडूक का तात्पर्य क्या होता है दोस्तों? मेढक होता है। तो कुएं का मेढक होना, ठीक है। अब कुएं के अंदर जो मेढक होता है दोस्तों, ये कुएं का मेढक हमेशा ये सोचता है कि कुएं का जो मेढक होता है हमेशा क्या सोचता है, लगता है कि यार मैं ही पूरी दुनिया घूम लिया हूं, ठीक है, मैं ही पूरी दुनिया घूम लिया हूं। ये कुएं के मेढक को दोस्तों एहसास होता है, लेकिन ये गलत होता है। क्यों? क्योंकि वो जिस कुएं को दोस्तों अपनी दुनिया समझ रहा है, एक्चुअली में वो क्या है, छोटा सा कुआं है, यानी सीमित ज्ञान, कि जो सीमित ज्ञान होता है या जो सीमित अनुभव होता है उसे कहा जाता है। कुएं में गिरना, मूर्ख होना, मात देना को नहीं कहा जाता है। सीमित ज्ञान या सीमित अनुभव को कहा जाता है कूप मंडूक होना, ठीक है। यानी जब आपके पास नॉलेज कम हो तो आपको ज्यादा बातचीत नहीं करना चाहिए, किसी के समय ज्यादा फेंकना नहीं चाहिए। कई लोग होते हैं कि ज्ञान कुछ नहीं होता, बातें बड़ी बड़ी करते हैं, ठीक है, उन्हें कहा जाता है कूप मंडूक होना। यानी पंद्रहवें सवाल का उत्तर नंबर 4 सही हो जाएगा, ठीक है, सही हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, Study91 के प्लेटफॉर्म से हमारा सुपर सेलिंग बैच है, हिंदी इंडिविजुअल का बैच, आप आइए एक बार ज्वाइन करिए, जबरदस्त बैच है।
130 से ज्यादा लेक्चर, 3000 से ज्यादा सवाल, गजब का बैच है दोस्तों। इसके बारे में जितना कहा जाए कम है। हो सकता है कि आपकी हिंदी बहुत स्ट्रांग हो, लेकिन परीक्षा में दो चार नंबर चूक जा रहे हो आप, ठीक है। वो दो चार नंबर बचाने के लिए भी आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि एक बार इसको पढ़ने के बाद भारत का कोई भी एग्जाम देंगे, कोई भी एग्जाम रुकने वाला नहीं है। इसलिए दोस्तों सामान्य हिंदी का ये बैच जरूर ज्वाइन करिए। हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं, जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अभी नया बैच स्टार्ट हो रहा है तो इसे आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। आगे आइए, अगला सवाल देखिए, लिख रहा अंधे को दीपक दिखाना। अंधे को दीपक दिखाना, इस मुहावरे का सही अर्थ चुनिए। लिख रहा अंधे का रास्ता रोशन करना, ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। ना समझ को उपदेश देना ये हो सकता है, ना समझ को रोशनी देना नहीं, अंधे की सहायता करना नहीं। याद रखेगा जो ना समझ है जब आप उसको उपदेश देते हो, देखो जो समझने वाला उसको तो समझा सकते हैं, जो ना समझ उसको ब्रह्मा भी नहीं समझा सकता। जिसने पहले ही ठान लिया है कि हमको नहीं समझना है, उसको अगर ब्रह्मा जी भी आ जाए ना तो भी वो नहीं समझेगा। क्यों? क्योंकि उसने डिसाइड कर लिया कि मुझे नहीं समझना है, ठीक है। तो जब कोई नासमझ को उपदेश देता है तो वही है भैंस के आगे बीन बजावे भैंस बैठ पगुराए, ठीक है। ऐसे व्यक्ति के तुम समझा रहे हो जिसको कुछ समझना है, तो भैंस के आगे बीन बजाओगे तो उसको क्या समझ में आएगा कि बीन का मतलब क्या होता है, समझ रहे हैं ना। तो भैंस के आगे बीन बजावे भैंस बैठ पगुराए, ठीक है। ये वही वाली बात हो गई, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, ठीक है। तो याद रखेगा अंधे को दीपक दिखाना, इसका अर्थ क्या है, ना समझ को उपदेश देना, यानी ऑप्शन नंबर दो इस सवाल का सही जवाब है, ठीक है। आगे लिख रहा है दोस्तों चौकड़ी भूल जाना। चौकड़ी भूल जाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, लिख रहा है राह न सूझना, बराबर बात बदलना, पीछा छुड़ाना या ढांढस बताना। आप बताइए चौकड़ी भूल जाने का अर्थ क्या होता है दोस्तों, तो चौकड़ी भूल जाने का मतलब होता है राह न सूझना। क्या होता है दोस्तों, जब आपके सामने कोई राह ना समझ आए तब आप कहते हैं यार चौकड़ी भूल गए हैं, ठीक है। याद रखिएगा कई बार ऐसा होता है कि जब आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं, आप इस देखिए चकाचौंध वाली बाजार है, आप ये नहीं डिसाइड कर पाते कि हमें कौन सा विषय कहां से पढ़ना है, कैसे तैयारी करनी है। आप केवल वहां जाते हो जहां ढेर सारे लोग भीड़ लगाए खड़े हैं, आपको क्वालिटी कंटेंट नहीं समझ में आता। आप खुद से उसको पहचानिए, खुद से जानिए। आप चौकड़ी भूल चुके हैं तो रास्ता बनाइए, Study91 की तरफ आइए, नितिन सर से मिलिए, सब चीज आपको यहां मिलेगा। अभी हिंदी की क्लास देख रहे हैं, इसके ठीक बाद दोस्तों हिस्ट्री की क्लास है, ठीक है। अपना मतलब जीएस का बैच चल रहा है, ठीक है। रात को नौ बजे आप आइए, लाइव आइए, वहां देखिए, मजा आ जाएगा क्लास देखने के बाद। तो चौकड़ी भूल जाने का मतलब होता है राह न सूझना, लेकिन राह सूझेगा अगर आप हमसे क्लास लेंगे तो। हमेशा प्रचार की बात नितिन सर करते हैं, हर लाइन में प्रचार, ठीक है। एक आंख न भाना, एक आंख न भाना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है, लिख रहा उपेक्षा करना हो सकता है, विरक्त होना तो नहीं हो सकता है, तटस्थ होना नहीं हो सकता है, बिल्कुल अच्छा ना लगना यह ज्यादा बेहतर ऑप्शन। अगर ये ऑप्शन ना होता तो मैं बोल देता उपेक्षा करना। उपेक्षा करना मतलब किसी की बुराई करना होता है, ठीक है। वैसे एक ना एक आंख ना भाना, कई बार ऐसे होता होगा, कई आपके ऐसे मित्र होंगे या आपकी क्लास में पढ़ने वाले लोग होंगे जो आपको एक ना भाते होंगे। क्यों? क्योंकि उनके चाल चलन, उनके व्यवहार आपको पसंद नहीं होंगे। तो यानी वो जो आपको बिल्कुल अच्छे नहीं लगते उनके लिए एक मुहावरा है एक आंख न भाना। तो याद रखिएगा यहां पर ऑप्शन नंबर चार सही जवाब हो जाएगा। लिख रहा उंगली उठाना, उंगली उठाने का अर्थ क्या होता है दोस्तों? क्षमा मांगना है तो संभव ही नहीं है, अपना महत्व व्यक्त करना यह भी नहीं संभव है, दोष की ओर संकेत करना ये कर सकते हैं, अस्वीकार करना नहीं। किसी पर जब आप उंगली उठाते हैं तो जब किसी पर दोष होता है तब आप उंगली उठाते हैं, जब जो व्यक्ति गलत होता है उसके समक्ष आप उंगली उठाते हैं तो उंगली उठाने का अर्थ क्या होता है? दोष की ओर संकेत करना, बुरे की तरफ संकेत करना, गलत की ओर इशारा करना। याद रखेगा उंगली उठाने का सही अर्थ क्या है? दोष की ओर संकेत करना, यानी ऑप्शन नंबर तीन आपका सही जवाब है। ठीक है, आगे बढ़िए। लिख रहा जूते चाटना। जूते चाटना मुहावरे का अर्थ क्या दोस्तों? लिख रहा इधर उधर घूमना, नहीं यार ऐसा नहीं हो सकता है। घूस दोना नहीं, जूतों को चमकाकर बनाना नहीं, किसी को खुशामद करना, अंधभक्ति करना, किसी की, किसी की अंधभक्ति करना, किसी की अंधभक्ति करना, किसी को खुशामद करना, ठीक है, वो क्या कहलाता है दोस्तों? जूते चाटना। आप देखते होंगे बड़े बड़े नेताओं के पीछे कई लोग जूते चाटते रहते हैं हमेशा, ठीक है, हमेशा उनकी बड़ाई, हमेशा उनकी बड़ाई, उनकी बुराई में भी बड़ाई ढूंढते हैं, ठीक है, कि हम कितना ज्यादा भलाई कर दें नेताजी की, नेताजी हमें कुछ दे दे, हमें कुछ बना दें। तो याद रखेगा ये जूते चाटने जैसा होता है, हमें ऐसा नहीं बनना चाहिए, हमें इतना गिर के रहने की जरूरत नहीं है, ठीक है यार। मानवता नाम की कोई चीज होती है, जूते चाटने की जरूरत क्या है, ठीक है। जो व्यक्ति अच्छा कर रहा है बेशक उसका काम अच्छा करना, व्यक्तियों का स्वभाव कैसा है, जैसे कोई मेरा जूता चाटे कोई मतलब नहीं है, अरे मैं एक शिक्षक हूं तो मैं आपका फायदा क्यों उठाऊं? एक शिक्षक का कर्तव्य क्या है? अच्छी शिक्षा देना, दे रहा हूं तो मेरा कर्तव्य है, ये कोई एहसान नहीं है। मैं आपके ऊपर कोई एहसान कर रहा हूं क्या? ये कोई एहसान नहीं है भैया। एक अच्छे शिक्षक की पहचान होती है कि कठिन से कठिन चीजों को आसान भाषा में बदल करके बच्चों को सिखा दे, ये कर्तव्य है मेरा। ये हम आप पे कोई एहसान नहीं कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों को लगता है कि मैं बच्चों के ऊपर एहसान कर रहा हूं, कोई एहसान नहीं, कहें का एहसान? हमारा जो कर्तव्य है अपना कर्तव्य निभा रहे हैं और वही कर्तव्य आपको अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो अंधभक्ति करना गलत है, खुशामद करना गलत है, खुशामद करना, अंधभक्ति करना, ये जूते चाटने को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर चार दोस्तों यहां आपका सही जवाब हो जाएगा। लिख रहा कट जाना। कट जाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों आपको बताना है। लिख रहा कट जाना यानी शर्मिंदा होना, टुकड़ों में बटना, विभाजित करना या आंखें चुराना। कट जाना मतलब होता है दोस्तों जो कट जाता है वो शर्मिंदा होने को भी बोल सकते हो और आंखें चुराने को बोल सकते हो। ये देखिए दोनों आपके जवाब यहां पर सही नजर आ रहे हैं। देखिए आप आइए अब आपको दिखाता हूं दोस्तों, यहां पर आपको थोड़ा सा वाक्य प्रयोग करने की जरूरत है। कट जाना, जब आप किसी से, जैसे आपने किसी से उधार ले लिया, अब उधार लेने के बाद आप कट के रहते हो दोस्तों, उससे जी चुराते हो, ठीक है, उससे दूर भागने का प्रयास करते हो, तो आंखें चुराना भी कर सकते हो और शर्मिंदा होना भी कर सकते हैं। ये होता है दोस्तों कट जाना। तो यहां पर दोनों कर लीजिए, मेरे हिसाब से आप देख लीजिएगा, आप बताइएगा कमेंट करके कि क्या बेस्ट आंसर हो सकता है। मुझे तो लग रहा है कि दोनों हो सकता है, दोनों वाक्य प्रयोग के लिए सही है, ठीक है। गूलर का फूल होना, यहां पर अगर बहुत बेस्ट आप देखेंगे तो शर्मिंदा होना ज्यादा सही है। कट जाना मतलब शर्मिंदा हो जाना, आंखें चुराना तो दोस्तों शर्माने को कहा जाता है, ठीक है। आंखें चुराना मतलब क्या होता है?
याद रखेगा शर्माना होता है, ठीक है, और कट जाना एक अलग भाव हो गया, ठीक है। जब शर्माते हैं आप तो जरूरी नहीं कि आप खेद हो, आपके अंदर खेद हो, लेकिन कट जाने का मतलब होता है आप शर्मिंदा हो रहे हैं, आप अपने को, आपको खेद महसूस कर रहे हैं। देखिए शर्माना शर्मिंदा होना दोनों अलग चीज है। शर्माने का मतलब क्या होता है, जैसे आप गए लड़की देखने, ठीक है, अब थोड़ा आप शर्माए, थोड़ा वो शर्माए है, ठीक है, किसी के अंदर दोष नहीं है, किसी के अंदर छल कपट नहीं है, लेकिन जब आप किसी के साथ छल करते हैं, कपट करते हैं, और तब जब आप आंखें चुराते हैं, तब आप जब भागते हैं, तब उसे कट जाना कहते हैं। ये दोनों में अंतर है, ठीक है। हिंदी वाक्य प्रयोग करेंगे तब आपको अंतर समझ में आएगा, ऐसे ढूंढेंगे तो नहीं मिलेगा, ठीक है। तो होने को दोनों हो सकता है, बट बेस्ट आंसर की बात करेंगे तो मुझे लगता है चलो बेस्ट आंसर ऑप्शन नंबर एक टिक ही कर लेते हैं, क्योंकि भाई ऐसा सवाल है कि चार में से एक ही चुनना है, तो जो बेस्ट है उसका चुनाव करते हैं। शर्मिंदा होना ज्यादा बेहतर उत्तर है, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे लिख रहा है, लिखा है गूलर का फूल होना, गूलर का फूल होना, चौदहवीं का चांद होना, इसका मतलब क्या है, या ईद का चांद होना, ईद का चांद बहुत दिन बाद नजर आता है, गूलर का फूल जल्दी नजर नहीं आता है। इसका मतलब दोस्तों फूल की तरह खिलना नहीं, अति प्रसन्न होना नहीं, जो दुर्लभ वस्तु होती है जो जल्दी दिखाई नहीं देती उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है गूलर का फूल या फिर ईद का चांद होना, ठीक है, या फिर ईद का चांद। जैसे कई बार आप अपने मित्र को बोलते होंगे कहा भैया ईद के चांद हो गए हो, दिखाई नहीं देते हो, मतलब बड़े दिन बाद दिखाई दिए हो, दुर्लभ वस्तु, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। यहां पर आगे देखिए लिख रहा खाला का घर, ठीक है, खाला का घर मतलब क्या होता है दोस्तों, खाला का घर। अब आसान काम, मौसी का घर, विषम परिस्थिति या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो बहुत आसान काम होता है, बहुत सहज कार्य, बहुत बहुत सहज कार्य को भी दोस्तों क्या कहा जाता है दोस्तों, बहुत सहज कार्य कहा जाता है खाला का घर, मतलब बहुत आसान काम, खाला घर में जैसे तैसे रह सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। या मौसी का घर या विषम परिस्थिति मत करिएगा, ये सब गलत जवाब है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही उत्तर हो सकता है, यह बेहतर होगा, ठीक है। लिख रहा कान पकड़ना, कान पकड़ना का अर्थ क्या है, लिख रहा गलती स्वीकारना, कान पक जाना हो नहीं सकता, गलती करने पर दूसरों का कान पकड़ना गलत है या मुहावरा नहीं गलत है। गलती स्वीकारने को क्या कहा जाता है दोस्तों, कान पकड़ना। जैसे जब कभी आप सॉरी बोलते हैं, सॉरी, ठीक है, कान पकड़ते हो, अपनी गलती को स्वीकार करते हो, तो गलती स्वीकारने को क्या कहा जाता है, कान पकड़ना। तो याद रखेगा ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। करा सिर मढ़ना का अर्थ क्या है, सिर मढ़ना, सिर मढ़ना का मतलब क्या होता है दोस्तों, लिख रहा जबरदस्ती आरोप लगना, सिर को सजाना, सिर में गूंथना या सिर में दर्द होना। देखिए दर्द होने से मतलब नहीं है, सिर पर गूंथना नहीं, सिर को सजाना नहीं, जबरदस्ती जब किसी पे आरोप लगाया जाता है उसे कहा जाता है उसके सिर मढ़ दिया जाए। जैसे चार दोस्तों ने पार्टी किया और आधे ज्यादा बिल अपने एक दोस्त के सिर पे मढ़ दिया, यानी उससे जबरदस्ती उसके ऊपर थोप दिया, उसी को कहा जाता है दोस्तों जबरदस्ती आरोप लगाना या थोपना कह सकते हैं, ठीक है, थोपना। तो याद रखेगा इसका अर्थ क्या होता है दोस्तों, सिर मढ़ना इसका अर्थ होता है, याद रखेगा, ठीक है। लिख रहा बात बनाना, ठीक है, बात बनाना क्या होता है दोस्तों, लिख रहा कहानी कहना नहीं, बातें करना नहीं, सोचना नहीं, बहाना करने को कहा जाता है दोस्तों बात बनाना। जैसे किसी विषम परिस्थिति में आपने किसी मित्र से मदद मांगा और वो लगा बात बनाने, बात बनाने का मतलब वो लगा बहाना करने, ऐसे नहीं वैसे नहीं, यहां नहीं वहां नहीं, यही होता दोस्तों बहाना करना या बात बनाना। सही बताऊं कोई कभी किसी के काम नहीं आता, आप काम आ जाओ अलग बात है, कभी कोई किसी के काम नहीं आता जब तक आप सेलेक्ट नहीं हो जाते, जब तक आप अपने आप को प्रूफ नहीं कर लेते। सच बताऊं जिंदगी में कोई काम नहीं आएगा, आप कोशिश करके देखना, आपको कभी हमेशा यही रिस्पॉन्स मिलेगा, आपको यही रिजल्ट मिलेगा कि यार कोई काम नहीं आता समय पर, ठीक है। तो समय पर खुद ही अपने आप को काम पे लाने के लिए दोस्तों आज रगड़ लीजिए, आज मेहनत कर लीजिए, नौकरी हो जाएगा तो सब हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, आंखें भर आना। आंखें भर आने का अर्थ क्या है? आंसू आ जाना, भाव विभोर हो जाना, नींद आना या आंख दुखना। आंख दुखना होता नहीं, नींद आना होता नहीं, ठीक है। अब देखिए आंखें भर आना, भाव विभोर होना और आंसू आ जाना, दोनों में अंतर है। देखिए अगर कहीं लिखा आंखें भर जाना तो पहले आप समझिए आंखें भर जाना, ठीक है। अब जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, जब आप पहली बार अपने घर जाओगे तो आपके माता पिता का क्या होगा पता है आपको? आंखें भर जाएगी। आंखें भर आना मतलब उनकी आंख में आंसू तो आ जाएगा, लेकिन ये बेस्ट आंसर नहीं है, वो भाव विभोर हो जाएंगे। आंखें भर जाने का मतलब क्या होता है? जब अति प्रसन्नता, आपको बहुत खुशी मिलेगी ना, जिस दिन आपका सिलेक्शन हो जाएगा, कोई आपको सम्मान देगा, आपके आंखों से अपने आप आंसू टपक जाएंगे, इसी को कहा जाता है भाव विभोर होना। कोई रो थोड़े रहे हो, आंख में पानी आ जाने से कोई मतलब नहीं, पानी कैसे भी आ सकता है, कीड़ा चला गया तो भी पानी आ सकता है, दुख में आ सकता है, गर्लफ्रेंड फोन नहीं उठा रही तो भी आ सकता है, ठीक है, कहीं पकड़े गए तो भी आ सकता है, पिटाई हो गई तो भी आ सकता है, तो बहुत सारी वजह है। तो आंसू आ जाना ये कोई बेस्ट ऑप्शन नहीं है। हाँ, भाव विभोर हो जाना ये अलग बात है, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। ऐसे में आप भी भाव विभोर हो सकते हैं, आपकी परिस्थितियों को सुनकर के लोग भाव विभोर हो सकते हैं, इसलिए आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा विपत्ति मोल लेना। विपत्ति मोल लेने का अर्थ दोस्तों क्या है? लिख रहा बिना पत्ते की सब्जी लेना। गजब गजब ऑप्शन बना है। जानबूझकर संकट में पड़ना, एक दवाई खरीदना, मुसीबत खरीदना। तो याद रखिएगा जानबूझकर संकट में पड़ने को कहा जाता है विपत्ति मोल लेना, ठीक है। चलते चलते आपने कोई विपत्ति मोल ले लिया, कैसे? याद रखिएगा हो जाती कभी कभी ना चाहते हुए भी दोस्तों आप संकट में पड़ जाते हैं, कोई ऐसा कार्य कर बैठते हैं, ठीक है। आए थे आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, घर से आए थे क्या करने, पढ़ाई करने की, चलेंगे तैयारी करेंगे और अधिकारी बन के वापस आएंगे, माँ बाप का नाम रोशन करेंगे, और यहाँ आ गए लगे गर्लफ्रेंड के चक्कर में पड़ने। तो आपने क्या कर लिया, आपने सर एक नई विपत्ति मोल ले लिया। आपको एहसास हो ना हो, लेकिन समय के साथ आपको एहसास हो जाएगा कि आपने सच में विपत्ति मोल ले लिया, ऐसा संकट जिससे आप दूर जाना चाहते हैं तो भी छूट नहीं पा रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, ओटो का करना है, दिक्कत क्या है? लिख रहा है सिर उठाना। सिर उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? लिख रहा है रंग उतर जाना, भेद प्रकट करना, बहुत पछताना या विद्रोह करना। देखिए सिर उठाने का मतलब होता है दोस्तों विद्रोह करना, ठीक है। सिर उठाना या अंगुली उठा, अंगुली उठाने का मतलब तो दोष देना हो गया। सिर उठाने का मतलब क्या हो जाता है? विद्रोह करना। जब आप सिर नीचे करते हो तो सब कुछ एसेट करते हो, जिस दिन आप सिर उठाते हो मतलब आपको ताकत आ गई है, आपको अपना महत्व समझ में आ गया, आप सिर उठा लिए मतलब आप विद्रोह करने पे आ गए हो। तो सिर उठाने का तात्पर्य यहां विद्रोह करने से है, याद रखेंगे, ठीक है। आगे देखिए लिख रहा है सोने में सुगंध। सोने में सुगंध मुहावरे का सही अर्थ क्या है? लिख रहा है सुंदर वस्तु में और गुण होना, और गुण होना, सुगंध से युक्त आभूषण, ऐसा तो आभूषण बना ही नहीं है। सुंदर आभूषण होना, सुगंधित सोना होना, ये सब गलत है। सुंदर वस्तु में और ज्यादा गुण होने को क्या कहा जाता है? सोने में सुगंध। एक तो सोना मतलब बहुत सुंदर वस्तु है, उसमें सुगंध मतलब उसमें और भी ज्यादा गुण है, बहुत गुणवान वस्तु है दोस्तों। तो याद रखिएगा उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं सोने में सुगंध है, तो सुंदर वस्तु में और गुण होने को कहा जाता है सोने में सुगंध। जल्दी से कमेंट करके बता दो तीस में कितने सवाल सही हुए। मैं रोज आपसे सवाल करता हूं और आप जवाब नहीं देते, ठीक है। देखिए मेरे साथ पढ़ना है तो मेरी चीजों को फॉलो करिए, ठीक है। और जीएस वाली जो क्लास चले उसे जरूर देखिए, उसे छोड़ दिया तो फिर मजा नहीं आएगा। बहुत दिल से दोस्तों क्लास बना रहा हूं और तबीयत खुश हो जाएगी आपकी पढ़कर। निवेदन आपसे, एक बार आके क्लास देखे फिर आपको आदत लग जाएगी, लत, तुझे तो मेरी लत लग गई है, ठीक है, तो वो वाला हाल हो जाएगा आपका, सच बता रहा हूं। याद रखिए Study91 के प्लेटफॉर्म पर बहुत सारे विषय आपको यूट्यूब पर पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं के हैंड रिटन नोट्स हैं जिन्हें आप ऑर्डर कर सकते हैं, या फिर अब हमारी किताबें भी आ चुकी हैं, सैंपल आपको दिखा रहा हूं दोस्तों। किताब ऑर्डर करेंगे तो बिना किसी डिलीवरी चार्ज के ये किताब अभी आपको दी जा रही है, बाद में डिलीवरी चार्ज आ जाएगा तो मत कहेगा सर अलग से डिलीवरी चार्ज लेते हैं। भारत के किसी भी कोने से ऑर्डर करेंगे, जो किताब का प्राइस है सिर्फ वही आपको देना, सब कुछ इसी में इंक्लूड है, कुछ भी आपको एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं करना है। आप ये मत सोचना कि इसी में जोड़ के ले ले रहे हैं, ठीक है, ये आपके हित में दे रहा हूं दोस्तों। किताब मार्केट में भी मिल जाएगा और यहां से भी परचेज कर सकते हैं। कैश ऑन डिलीवरी चाहिए तो फ्लिपकार्ट, अमेजन हर जगह किताब अवेलेबल है, वहां से भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा, समझ में भी आया होगा। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.